हेलो फ्रेंड्स, यदि आप एपीआई टेस्टिंग के लिए postman यूज करते हो तो वहाँ पे उसको आपको डाउनलोड करना पड़ता है, अपने सिस्टम इसको इंस्टॉल करना पड़ता है या फिर गूगल एक्सटेंशन यूज करना पड़ता है। तो यदि आप वो नहीं करना चाहते हो तो एक और तरीका है आपके पास, VS Code extension, जिसके हेल्प से आप एपीआई टेस्टिंग कर सकते हो। तो वहाँ पे आप गेट कर सकते हो, पोस्ट कर सकते हो, पुट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, तो वो सारे ऑपरेशंस यहाँ पे परफॉर्म कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एक एक्सटेंशन यूज करना है। तो VS Code जैसे कि आपको पता है कि टेक्स्ट एडिटर है, तो यहाँ पे क्या करना है, आपको एक एक्सटेंशन यूज करना है। तो एक्सटेंशन वाले सेक्शन में जाना है, यहाँ पे यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है thunder client. तो thunder client एक एक्सटेंशन है जिसके हेल्प से आप वो सारे ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो जो आप postman के थ्रू करते हो। तो यदि आप विजुअल स्टूडियो कोड में ही काम करते हो तो ये आपके लिए फ्लेक्सिबल हो जाता है काम करना, आपको बार बार postman में नहीं जाना पड़ता। तो यहाँ पे आप इसको इनेबल कर सकते हो या फिर इंस्टॉल कर सकते हो। यदि इंस्टॉल का ऑप्शन होगा तो आपको इंस्टॉल करना है। वैसे मैंने पहले ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा था, इसे वो इनेबल का ऑप्शन दिया हुआ था। तो जब भी आप उसको इंस्टॉल करोगे तो यहाँ पे वो एक्सटेंशन आपको दिखा देगा। तो देख सकते हो यहाँ पे ये दिख रहा है thunder client, तो इसको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, टास्क परफॉर्म करना है। तो यहाँ पे सपोज हम लोग कर लेते हैं न्यू रिक्वेस्ट। तो न्यू रिक्वेस्ट जब करोगे तो ये बाय डिफॉल्ट आपको एक यूआरएल देगा। तो यदि यहाँ पे आप सेंड करोगे, इसको यहाँ पे कोलैप्स कर लेते हैं, तो देख सकते हो वो सारे मैसेज आपको दिखा दिया जो भी इस यूआरएल में होगा। तो यहाँ पे हम सारे टास्क परफॉर्म कर लेते हैं। एक हम लोग फेक एपीआई यूज करने वाले हैं, जेसन प्लेस होल्डर। आपको कुछ नहीं करना है, गूगल पे टाइप करना है जेसन प्लेस होल्डर, तो एक लिंक मिलेगा, उसको आपको क्लिक कर लेना है। आपको ये पता होगा I think. तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, जेसन प्लेस होल्डर टाइप करना है। यहाँ पे ये जो है फेक रेस्ट एपीआई, इसको आपको क्लिक करना है और जो पोस्ट वाला सेक्शन होगा इसमें चले जाना है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे फेक एपीआई मिल जाएंगे, ये सारे डेटा। तो यहाँ पे इस वाले लिंक को हम कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे इसी को कर लिया कंट्रोल we, send कर लिया। तो देख सकते हो ये तुरंत डेटा ले आया। तो इस एक्सटेंशन की खास बात यह है कि काफ़ी फास्ट है और फ्लेक्सिबल भी है। तो ये हमारा गेट ऑपरेशन हो गया। यदि आपको पोस्ट करना है तो पोस्ट कर सकते हो। यहाँ पे बॉडी वाले पार्ट पे आपको पता है कि एक हमें ऑब्जेक्ट भेजना होता है। यदि आप पहले postman में काम किया होगे तो आपको पता होगा। तो यहाँ पे कंट्रोल we कर लिया, यहाँ पे कुछ डेटा चेंज कर लेते हैं। सपोज यहाँ पे हमने इसको चेंज कर लिया 99, आईडी को चेंज कर लिया 99, सेंड डेटा। तो देख सकते हो यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल गया।
तो यदि आप गेट करोगे तो वो सारे डेटा यहाँ पे दिख जाएंगे। लेकिन चूंकि हम लोग फेक एपीआई यूज़ कर रहे हैं तो वो डेटा आपको डिस्प्ले नहीं हो सकता है। लेकिन जो भी आपका सेटअप होगा अपने सिस्टम में या फिर कोई भी एपीआई होगा जो आपका सर्वर का होगा, तो उस लिंक को यहाँ पे पोस्ट करके आप चेक कर सकते हो। तो ये पोस्ट ऑपरेशन हो जाता है। यदि पुट करना है तो यहाँ पे पुट पे क्लिक करना है। यहाँ पे सपोज आईडी के बेस पे करना है तो आईडी 99 हो गया, और सपोज यहाँ पे इसको आपको करना है 100, तो इसको आप 100 कर सकते हो। तो ये क्या करेगा, अपडेट कर देगा डेटा को। सेंड करोगे तो देख सकते हो यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल गया है। तो जब आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा मतलब वो अपडेट हो गया है। और एक और कर लेते हैं जो कि डिलीट है। तो डिलीट में हम इसी को डिलीट करते हैं 99 वाले डेटा को। सेंड किया तो देख सकते हो यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट आ गया, मतलब वो डिलीट हो गया है। तो इस तरह एपीआई का टेस्टिंग कर सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा एक्सटेंशन है। यदि आप विजुअल स्टूडियो कोड को यूज करते हो तो इस एक्सटेंशन का आप यूज़ कर सकते हो और postman को अवॉइड कर सकते हो। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर अच्छी लगेगी। यदि अच्छी लगी होगी तो चैनल को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जैसे मैं अपना वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। Thank you, happy learning.